हाय दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे, आपकी तैयारी बहुत जम के चल रही होगी दोस्तों। आज फिर हम हाजिर एक नई क्लास के साथ। हर आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं mensuration के 2D के Quadrilateral पार्ट की। Quadrilateral का मतलब होता है चतुर्भुज की बात करने वाले हैं दोस्तों। आज हम बात करेंगे, बिल्कुल बेहतरीन कॉन्सेप्ट लेके आए हैं दोस्तों चतुर्भुज का। सारे चतुर्भुज जितने भी प्रकार के आपके टेट में चतुर्भुज आते हैं और जितने प्रकार के चतुर्भुज होते हैं सारी की बातें करेंगे, एक एक करके बातें करेंगे, बिल्कुल क्लियर करके जाएंगे फंडे आज। बिल्कुल एक वीडियो, लेकिन चतुर्भुज का पूरा फंडा आपका क्लियर हो जाएगा दोस्तों। और बिल्कुल ध्यान से पूरी क्लास को देखने की कोशिश करिएगा ताकि आपको कोई प्रॉब्लम न रह जाए दोस्तों। बिल्कुल बेसिक सी चीज़ें, छोटी छोटी चीज़ें जो आप नहीं समझ पाते हैं, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम होती है, वो प्रॉब्लम मैं आज आपकी दूर कर दूंगा दोस्तों। बहुत प्यार से देखिएगा। चतुर्भुज की बात कर रहा है दोस्तों, मतलब ऐसी कोई भी आकृति जो चार बिंदुओं को मिलाने से बन जाएगी, जो कि आपके चार बिंदु इस प्रकार से होने चाहिए। ऐसे इनको मिला दिया दोस्तों तो ये बन गया एक चतुर्भुज। चतुर्भुज में आपकी चार भुजाएं होती हैं दोस्तों, जैसे आप कह दें A B C D, A आपके क्या हो गए, चार भुजाएं होंगी। और चतुर्भुज में जैसे ही चार भुजाएं होंगी दोस्तों तो चार कोण भी होते हैं, चार कोण भी होते हैं। इन चारों कोणों का जो सम होता है अंदर, चाहे जितना जितना अलग अलग हो सकते हैं, ये ये चारों कोणों का जो सम होता है दोस्तों ये 360 डिग्री के क्या होता है, बराबर होता है। एक चतुर्भुज में दोस्तों दो विकर्ण होते हैं, इनको विकर्ण कहते हैं, डायगोनल बोलते हैं दोस्तों। एक चतुर्भुज में क्या होते हैं, चार बिंदु होते हैं, चार भुजाएं होती हैं, चार कोण होते हैं और दो विकर्ण होते हैं दोस्तों। ये जो है विकर्ण होते हैं दोस्तों, ठीक है। और कितने प्रकार के चतुर्भुज होते हैं और कौन-कौन से चतुर्भुज आपकी एग्जाम की दृष्टि दृष्टिकोण से काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, उन सारे की बात करने वाले हैं दोस्तों। आइए हम बात करते हैं चतुर्भुज के अगर प्रकार की, तो हम पहले प्रकार का जो चतुर्भुज देखेंगे उसको हम नाम देंगे वर्ग। दूसरे प्रकार का चतुर्भुज जो हम देखने वाले हैं दोस्तों उसको हम नाम देंगे क्या, आयत का नाम देंगे। और तीसरे प्रकार के चतुर्भुज की हम बात करेंगे तो वो होगा समांतर चतुर्भुज। क्या होगा दोस्तों, समांतर चतुर्भुज। और चौथे प्रकार के चतुर्भुज की अगर हम बात करेंगे तो वो बात करेंगे सम चतुर्भुज की। किसकी बात करेंगे, सम चतुर्भुज की बात करेंगे दोस्तों। और पांचवें प्रकार का चतुर्भुज हमारा आएगा तो जिसको हम कहेंगे समलंब चतुर्भुज। समलंब चतुर्भुज जिसको हम ट्रेपीजियम कहते हैं दोस्तों, समलंब चतुर्भुज कहते हैं। ये हमारा स्क्वायर होता है दोस्तों, इसको हम क्या कहते हैं, स्क्वायर कहते हैं। इसको क्या कहते हैं दोस्तों, स्क्वायर कहते हैं। इसको हम रेक्टेंगल कहते हैं दोस्तों। क्या कहते हैं, रेक्टेंगल कहते हैं। ये हमारा पैरालेलोग्राम होता है दोस्तों, पैरालेलोग्राम जिसको हम कहते हैं समानांतर चतुर्भुज दोस्तों। ये हमारा होता है रम्बस। रम्बस क्या होता है दोस्तों, रम्बस होता है। और इसको हम कहते हैं ट्रेपीजियम। क्या कहते हैं, ट्रेपीजियम कहते हैं दोस्तों। ये हमारा हो जाएगा ट्रेपीजियम, ठीक है दोस्तों।
ये ये इतने चार पांच प्रकार के जो चतुर्भुज हैं, इन्हीं का हमें केवल अध्ययन करना है। और इसमें इंपॉर्टेंट की बात करें दोस्तों, ये ये और साथ में ये, ये तीन काफी इंपॉर्टेंट होते हैं और इस पे क्वेश्चन आपके पेपर में आना ही आना है दोस्तों। ठीक है, तो बड़े प्यार से देखते जाइए आगे क्या क्या होता है। आइए दोस्तों हम बात करते हैं पहले प्रकार के चतुर्भुज का, जिसको हमने नाम दिया था वर्ग। क्या नाम दिया था दोस्तों? वर्ग। पहले प्रकार का ये चतुर्भुज है और इसको नाम हमने दिया था वर्ग, जिसको हम कहते हैं क्या? स्क्वायर। इसकी बातें कर लेते हैं दोस्तों। क्या होता है स्क्वायर देखेंगे। स्क्वायर में भी चूंकि चतुर्भुज है तो चार भुजाएं तो होनी ही होनी है, लेकिन इसकी चार भुजाएं क्या होती हैं? आपस में बराबर होती हैं। इनकी चारों भुजाएं दोस्तों क्या होती हैं? आपस में बराबर होती हैं। सबसे बड़ी बात है इनके चारों कोण भी आपस में बराबर होते हैं और प्रत्येक कोण कितने के होते हैं? 90 डिग्री के होते हैं दोस्तों। प्रत्येक कोण कितनी डिग्री के होते हैं? 90 डिग्री के हो जाएंगे। इनकी चारों भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। इनका नाम आप ए चाहें तो दे सकते हैं साइड को। इनके दो भी जो डायगोनल होते हैं, दोनों डायगोनल दोस्तों आपस में बराबर होते हैं। इनके दोनों डायगोनल भी आपस में क्या होते हैं? बराबर होते हैं और ये 90 डिग्री पर एक दूसरे को काटते भी दोस्तों हैं। ये चारों भुजाएं जो होती हैं आपस में बराबर होती हैं, साथ में आमने सामने की जो भुजाएं होती हैं ये समानांतर भी होती हैं। ये इसके समानांतर होती है दोस्तों, ये इसके समानांतर भी होती है और चारों भुजाएं आपस में बराबर भी होती है। दोनों डायगोनल भी आपस में बराबर होते हैं और डायगोनल जहां पे काटते हैं वहां पे 90 डिग्री का कोण भी बनता है दोस्तों। ओके, अब हमको क्या बात करनी है? हमको बात करनी है इसको परिमाप को लेकर के। परिमाप को P से दिखाते हैं, हम कई बार आपको बोल चुके हैं। तो परिमाप को यदि P से दिखाएंगे दोस्तों तो इसका परिमाप क्या हो जाएगा? बाहर बाहर की बाउंड्री क्या देख रहे हैं? A plus A plus A plus A plus, यही तो देख रहे हैं, मतलब हो जाएगा चार ए। तो इनकी जो आप देख पा रहे हैं भुजाएं क्या ए ए थी, जिसकी वजह से इनका परिमाप क्या हो जाएगा? चार ए, क्योंकि सभी भुजाएं आपस में बराबर हैं इसलिए चार भुजाएं हैं, इसलिए चार ए हो जाएगा दोस्तों। अब इनके क्षेत्रफल की बात कर लें। क्षेत्रफल को हम जैसा कि ए से दिखाते हैं आपको पता है, तो क्षेत्रफल चूंकि आयत का लंबाई गुणे चौड़ाई होता है तो इसकी लंबाई भी ए है और इसकी चौड़ाई भी ए है, तो इसका क्षेत्रफल हो जाता है दोस्तों ए स्क्वायर, या इसी को कहते हैं भुजा का स्क्वायर। चूंकि ए माना हमने तो ए स्क्वायर लिख दे रहा हूं, चूंकि ये भुजा है इसलिए इसे भुजा का स्क्वायर, साइड का स्क्वायर भी कह सकते हैं दोस्तों। अब हम बात करते हैं इनका अगर नाम आपने ए बी सी डी दे दिया है, अब हम के विकर्ण की बात करने वाले हैं दोस्तों। यहां से देखिए काट करके हम फिगर निकाल लेते हैं। यहां से ये फिगर अगर हम काट के निकाल ले दोस्तों बी सी डी, तो ये आप देख रहे होंगे बी डी हमारा क्या है दोस्तों, ये बी डी हमारा क्या है दोस्तों, ये विकर्ण हमारा है। अगर इसको हम विकर्ण को डायगोनल कहते हैं, डी से दिखाएं तो ये हमारी साइड भी ये है और ए भी साइड ये है। अगर इस डायगोनल का आपको मान निकालना हो तो जानते हैं यहाँ पे 90 डिग्री बन रहा है, तो ये समकोण त्रिभुज है और समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस का थ्योरम लगता है। पाइथागोरस का थ्योरम क्या होता है, 90 के सामने वाली भुजा जो होती है सबसे बड़ी होती है। तो पाइथागोरस कहता है कि सबसे बड़ी भुजा का वर्ग, सबसे बड़ी भुजा का वर्ग शेष दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। यहां से हम डी बराबर क्या निकाल लेंगे दोस्तों, करड़ी में टू ए स्क्वायर, क्योंकि A square A square two A square, A square बाहर निकल के हो जाएगा एक करड़ी में दो, तो यहां से हम विकर्ण निकाल लेंगे दोस्तों, क्या, डी बराबर ए करड़ी में दो। कैसे निकला विकर्ण, ये मैंने आपको बताया, ये हो जाएगा आपका तीन फार्मूले, एक दो और तीन। इन्हीं तीन फार्मूले की मदद से वर्ग पे आधारित जितने भी क्वेश्चन आएंगे दोस्तों आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, सबको हम बिल्कुल चुटकियों में उड़ाएंगे। वर्ग देखने के बाद दूसरा प्रकार हमारा जो चतुर्भुज का होता है दोस्तों, जिसको हम कहते हैं आयत, उसकी बात कर लेते हैं। आयत जिसको हम कहते हैं रेक्टेंगल, क्या कहते हैं दोस्तों, रेक्टेंगल बोलते हैं। आयत के बारे में आपको मैं बताऊं तो आयत की जो भुजाएं होती हैं इसमें भी चार भुजाएं होंगी, क्योंकि चतुर्भुज है तो चतुर्भुज और चार भुजाएं होनी होनी है। आमने सामने की भुजाएं इसकी बराबर होती हैं दोस्तों, और आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं, इनकी समानांतर भी होती हैं दोस्तों। ये चार बिंदु इसके हो जाएंगे ए बी सी डी। अगर ये चार बिंदु हो गए, सिंपल सी बात है कि इनके चारों भुजाएं में से आमने सामने की भुजाएं आपस में बराबर होती हैं। जहां वर्ग में चारों भुजाएं बराबर हुआ करती थी, लेकिन इसमें आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं। अगर ये यल लंबाई हो, अगर ये चौड़ाई हो तो इसको यल मान लेते हैं, इसको भी मान लिया। अगर मैं ये मिला दूं तो ये विकर्ण है दोस्तों, इनके दोनों विकर्ण आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। दोनों विकर्ण आपस में क्या होंगे दोस्तों, इनके विकर्ण आपस में बराबर होंगे दोनों विकर्ण। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों, इनके क्या बात करेंगे, परिमाप की बात कर लेते हैं। तो परिमाप फिर वही बात कि बाहर बाहर की नाप तो क्या करेंगे, यल फिर प्लस बी फिर कितना, यल फिर प्लस बी, चारों भुजाओं को जोड़ दिया हमने। अब आप देख रहे होंगे यहां से कि आपके पास दो यल मिल गया और दो क्या मिल गया, बी, और परिमाप हमारा दो कॉमन ले ले तो हो जाता है यल प्लस बी। इसी को हम कहते हैं कि आयत का परिमाप बराबर दो लंबाई धन चौड़ाई, दो कोष्ठ में लंबाई धन चौड़ाई। अब इनके क्षेत्रफल की बात करेंगे दोस्तों, तो जैसा पहले भी मैंने बताया, क्षेत्रफल किसी भी Quadrilateral का क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई। तो देखिए लंबाई ये चौड़ाई, तो यल गुणते क्या हो जाएगा बी, या क्षेत्रफल को आप कह सकते हैं एल बी। क्या कह सकते हैं, एल बी कह सकते हैं। अब फिर हमारी बात आ गई कि इसके भी डायगोनल की बात कर लेते हैं। आइए यहाँ से फिगर को निकाल देते हैं। जब फिगर निकाले, यहाँ पे 90 डिग्री का कोण बन रहा है दोस्तों, जैसा कि देख रहे हैं बी सी डी 90 डिग्री का कोण यहाँ पे। इनके भी प्रत्येक कोण क्या होते हैं दोस्तों, बराबर होते हैं, और प्रत्येक कोण आपका कितना का होता है, 90 डिग्री का होता है, 90 डिग्री का प्रत्येक कोण होता है। अगर ये 90 डिग्री का है दोस्तों, और ये आपका बी था, ये आपका क्या है, यहाँ पे मैंने यल माना है, और ये आपका डी हो जाएगा। तो फिर देखिए यहाँ पे डी स्क्वायर बराबर आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, डी स्क्वायर बराबर आप करेंगे यल का स्क्वायर प्लस क्या करेंगे, बी का स्क्वायर। अगर डी से करड़ी स्क्वायर हटाएंगे तो रूट लगेगा, L square plus B square, ये हो जाएगा डायगोनल की माप इनके। तो डी बराबर आपका फार्मूला आ जाएगा root L square plus B square, या डी बराबर आपका होगा करड़ी में लंबाई का स्क्वायर धन चौड़ाई का स्क्वायर, ये डायगोनल है। इनके भी तीन फार्मूले होंगे दोस्तों, एक दो और तीन। इन तीनों पर ही आधारित इनके भी जितने क्वेश्चन आएंगे उनको भी हम चुटकियों में लगा लेंगे दोस्तों।
आइए दोस्तों, हम अब चतुर्भुज के तीसरे प्रकार की बात करते हैं जिसका नाम है समांतर चतुर्भुज या समानांतर चतुर्भुज कहते हैं। पैरालेलोग्राम इसको अंग्रेजी में कहते हैं दोस्तों, पैरालेलोग्राम। पैरालेलोग्राम की बात हम करेंगे दोस्तों। एक कहानी आपको सुनाते हैं। हमारे पास क्या था, वर्ग था और आयत था। तो हमारे पास आयत था, अभी जैसा कि हम पढ़े हमारे पास ऐसे ही एक आयत था, लेकिन एक लड़का था जिसकी वजह से आज आपको समानांतर चतुर्भुज पढ़ना पड़ रहा है। उसकी एक छोटी सी गलती आज हमें दो चतुर्भुज पढ़ाने पर मजबूर करती है, एक समानांतर और एक समचतुर्भुज। दोस्तों क्या किया है, इस आयत को उस लड़के ने, उसका लड़के का नाम था ठलुआ। क्या नाम था? ठलुआ नाम था। तो उस लड़के ने, ठलुआ ने क्या किया था कि इस इस आयत का जो आयत आप देखा, रेक्टेंगल देखा, इसके नीचे की साइड को पकड़ के ऊपर की साइड को आगे की तरफ खींच दिया। क्या किया, आगे की तरफ जब उसने खींचा दोस्तों तो क्या हुआ होगा, आप उम्मीद लगा सकते हैं ये आगे बढ़ गया होगा और ये इधर तना गया होगा इतना। तो इसको हम यहाँ से अगर मिला दें और इसको हम यहाँ से मिला दें दोस्तों, और ये बीच वाला पार्ट अगर आप गायब कर दें तो आपको समझ में आ रहा होगा कुछ इस प्रकार से फिगर बना। लेकिन आपको ये भी मालूम है फिगर कहाँ से बना था, आयत से बना था। जब आयत से बना होगा तो ये यल रहा होगा और ये बी, तो ये अभी भी यल है, ये अभी भी बी है, इसमें कोई परिवर्तन तो होगा नहीं। हाँ, ये बात अलग है कि इनके विकर्ण अब बराबर नहीं रह जाएंगे दोस्तों। तो विकर्ण जब बराबर नहीं रह गए, ये यल है, ये बी है, लेकिन ये इसके समानांतर है दोस्तों, ये इसके समानांतर है दोस्तों। तो मैं आपको बता दूं कि अगर ये इनके समानांतर है तो इनके क्षेत्रफल की केवल बात यहाँ पे की जा सकती है, क्योंकि परिमाप की बात करेगा तो टू एल प्लस बी आप तो बोल देंगे हल्के में, तो परिमाप इनसे पूछता भी नहीं क्योंकि परिमाप तो बड़े आसानी से आप बता लेंगे। तो क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, जो समानांतर भुजाएं, जैसे ये वाली समानांतर भुजाएं, तो इनके बीच की दूरी को देखिए, मान लीजिए एच वन है, और ये जो समानांतर भुजाएं आपकी देख रही हैं इनके बीच की दूरी को देख लीजिए, ये मान लीजिए एच टू है। तो इसके क्षेत्रफल निकालने के दो तरीके हो गए। अगर ये समानांतर भुजाएं पता है तो यल गुणे क्या हो जाएगा, एच वन, इनके बीच की दूरी का गुणा कर दीजिएगा। अगर ये समानांतर भुजाएं आपको पता है चौड़ाई वाली, तो बी गुणे क्या कर दीजिएगा दोस्तों, एच टू कर दीजिएगा, बी गुणे एच टू कर दीजिएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो क्षेत्रफल आपका, अगर ये समानांतर भुजाएं पता है तो इनके बीच की दूरी का गुणा करके निकाल लेंगे, अगर ये आपको पता है तो इनके बीच की दूरी का गुणा करके पता कर लेंगे दोस्तों। तो दोस्तों अभी आपने देखा कि ठलुआ की एक छोटी सी गलती की वजह से आपको क्या पढ़ना पड़ा था, एक समानांतर चतुर्भुज पढ़ना पड़ा था। और चतुर्भुज का जो चौथा प्रकार है यहाँ पर भी ठलुआ ने गलती कर दी दोस्तों। अभी चतुर्भुज का जो चौथा प्रकार है जिसका नाम आप देख रहे हैं समचतुर्भुज। क्या है दोस्तों? समचतुर्भुज, जिसको हम कहते हैं इंग्लिश में रम्बस। क्या कहते हैं? रम्बस कहते हैं। यहां पर आपने सबसे पहले देखा आज वर्ग पढ़ा होगा। सबसे पहले आपने क्या पढ़ा था दोस्तों? वर्ग पढ़ा था। ये वर्ग ही था पहले, क्या था दोस्तों? वर्ग ही था, लेकिन ठलुआ की गलती, ठलुआ की गलती यहां पर भी हो गई। आइए देखते हैं ठलुआ ने क्या गलती किया था दोस्तों। ये जो हमारा वर्ग पहले था, इस प्रकार से ठलुआ ने यहां पर भी नीचे वाले को पकड़ के गुस्से में ऊपर वाले को खींच दिया। जब खींचा तो हुआ क्या होगा, आप अभी देखें कुछ इस प्रकार से ये आगे की तरफ बढ़ गया होगा और ये यहां से खींच गया होगा। तो इसको यहां से मिला दीजिए दोस्तों, और इसको क्या करिए, यहां से मिला दीजिए। जब इसको मिलाएंगे तो कुछ इस प्रकार से संरचना आपके सामने बन के आ जाएगी। लेकिन ध्यान दीजिएगा, अभी भी इस संरचना की खासियत यह है कि ये भुजा इस भुजा के बराबर है और ये भुजा इस भुजा के बराबर, मतलब चारों भुजाएं आपस में क्या हैं, बराबर हैं दोस्तों। ये ए है, ये ए है, ए है। लेकिन जहां पर समांतर चतुर्भुज में इसके पहले जो पढ़ा वहां पे विकर्ण एक दूसरे को बिल्कुल बराबर पे नहीं काटते हैं और न विकर्ण बराबर होते हैं। लेकिन यहाँ पर इनके विकर्णों की खासियत होती है कि ये विकर्ण एक दूसरे को बराबर पर काटते हैं दोस्तों, मतलब ये वाला पार्ट इसके बराबर, ये वाला पार्ट इसके बराबर, और साथ ही 90 डिग्री पे काटते हैं दोस्तों। ये 90 डिग्री पे काटते हैं दोस्तों। ये बड़ा इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे हो गई। ये कोण आपस में बराबर इनके नहीं रहते हैं, लेकिन यहां पर 90 डिग्री पे काट देता है दोस्तों। गौर करिएगा, मैंने क्या बोला कि ये विकर्ण को बराबर, अगर ये वाला विकर्ण मान लीजिए D1 रहा हो, ये वाला विकर्ण मान लीजिए D2 रहा हो, तो अगर यहां पर O है और A B C D हो, तो आप गौर करिएगा कि OB की लंबाई क्या हो जाएगी, D2 अपान टू हो जाएगी, और इधर भी हो जाएगी D2 अपान टू, और ये हो जाएगा D1 अपान टू, और ये हो जाएगा D1 अपान टू। अब बात फिर आती है दोस्तों कि हमको इसका क्या निकालना होगा, एरिया निकालना होगा। क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, ध्यान दीजिएगा। देखेंगे यहाँ पे चार छोटे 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 त्रिभुज बन रहे हैं दोस्तों, चार हैं, कितने हैं, चार हैं। अगर एक का निकाल ले हम क्षेत्रफल और उसमें चार का गुणा कर देंगे तो हो जाएगा पूरे का क्षेत्रफल, हो जाएगा या नहीं हो जाएगा, हो जाएगा। अब यहां पर एक संरचना देखिए, यहां पर ए ओ डी एक समकोण त्रिभुज बन रहा है नहीं बन रहा है, यहां पे 90 डिग्री हो रहा है या नहीं हो रहा है, हो रहा है। तो इसके सामने जो साइड होगी आपकी दोस्तों वो क्या हो जाएगी, सबसे बड़ी भुजा होगी, होगी। और आपको पता होगा कि किसी भी समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या करते हैं, ये जो साइडें होती है, ये मान लीजिए आपका डी वन अपान टू है, ये आपका क्या है, डी टू अपान टू है, यहीं पे तो 90 बन रहा है, यही तो 90 बन रहा है दोस्तों। तो समकोण का क्षेत्रफल क्या होता है, एक बटा दो, एक बटा दो समकोण बनाने वाली भुजाओं का गुणनफल। तो ये हो जाएगा डी वन अपान टू गुणे डी टू अपान टू, यही तो होगा। जैसे एक बटा दो डी वन अपान टू गुणे डी टू अपान टू, बस। लेकिन बात हमारी यहाँ पे क्या है, ऐसी ऐसी कैट हो एक दो तीन चार ठो, इसलिए इसमें कितने से गुणा कर दें दोस्तों, चार से गुणा कर दें। ये बात आपको बिल्कुल समझ में आ गई होगी। अगर हम चार से गुणा कर दें दोस्तों तो आप देखेंगे दो दूना के चार ये खत्म हो गया, यहाँ पे आ जाएगा ए दो बचा है नीचे का, इसको आगे कर देते हैं, डी वन गुणते क्या कर देंगे डी टू, डी वन गुणे क्या हो जाएगा डी टू। ये हो जाता है आपका रंबस या समचतुर्भुज का क्षेत्रफल दोस्तों। एक और फार्मूला की बात करते हैं, अभी हमने जो आपको बनाया था इस प्रकार से, अभी आपने देखा कि ये क्या था, ये आपका मान लीजिए डी टू अपान टू था, ये आपका क्या था डी वन अपान टू था, और ये 90 डिग्री, और ये आपका क्या है दोस्तों, ये तो साइड है ना, ये तो ये तो साइड है ना, 90 के सामने क्या है, ये साइड है कि नहीं है, ये साइड है। देखिए ए ओ और ये डी, ए ओ डी की बात कर लें तो ए डी आपका क्या है, ए डी आपका ए साइड है, ए है। अब हमको यहीं से एक चीज करना है कि 90 के सामने जो होता है सबसे बड़ी भुजा होती है, और सबसे बड़ी भुजा का वर्ग जो होता है शेष दोनों भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। कर दिया योग। अगर हम यहाँ पे कर लें तो डी वन का स्क्वायर बटे कितना होगा चार, और डी टू का स्क्वायर बटे कितना होगा दोस्तों चार, ये ए स्क्वायर बराबर हो जाएगा। अब यहाँ पर एक चीज ध्यान दें कि ये चूंकि हर बराबर है इसलिए सीधे सीधे जुड़ जाएंगे, तो बटे चार और चार का क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें तो चार ए स्क्वायर बराबर यहाँ से एक फार्मूला मिलेगा दोस्तों D one square plus D two square. ध्यान दीजिएगा क्या मिला, मैं लिख के फिर से बता रहा हूँ आपको। ये मिला आपको चार ए स्क्वायर बराबर D one square plus D two square. कितना इंपॉर्टेंट ये फार्मूला है दोस्तों वो मैं आपको समझाता हूं। अब सपोज करिए आपको सवाल दे दिया, कहा कि एक समचतुर्भुज में आपको साइड दे दिया और एक विकर्ण दिया, दोनों विकर्णों में से क्या दिया, एक विकर्ण की लंबाई दे दी और कहा इसका क्षेत्रफल निकालिए। तो दोस्तों क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें दोनों विकर्णों की जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी, पड़ेगी ना। तो हम यहाँ पे आ जाएंगे, एक विकर्ण दिया है, एक साइड दिया है, इसी में वैल्यू को पुट कर देंगे, हल कर देंगे, दूसरा विकर्ण आ जाएगा। अब ले जाके दोनों विकर्णों का मान रख के क्षेत्रफल निकाल लेंगे। आगे सुनिए, अगर कह देता है दोनों विकर्ण दे करके कहता है कि इसका परिमाप बताइए, तो परिमाप के लिए क्या चाहिए मुझे, साइड चाहिए, भुजा चाहिए, इसलिए दोनों विकर्णों का मान इसमें रख लेंगे और हल कर देंगे दोस्तों, तो यहाँ पे ए का मान निकल जाएगा, और ए का मान जब निकल जाएगा तो हम क्या करेंगे, परिमाप निकाल लेंगे, या भुजा पूछेगा समचतुर्भुज की तो भुजा निकाल लेंगे। मतलब समचतुर्भुज की भुजा और विकर्ण का ये संबंध है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये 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 बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस पे आधारित क्वेश्चन कई बार सुपर टेट में भी आ चुका है और टेट में भी आ चुका है दोस्तों। एक बार टेट सुपर टेट में आया हुआ है और कई बार टेट में आया हुआ है दोस्तों, तो इनको बहुत ध्यान से देख लीजिएगा। आइए दोस्तों देख लेते हैं, अब ये अंतिम प्रकार का हमारा चतुर्भुज है और चतुर्भुज का नाम है समलंब चतुर्भुज। क्या नाम है दोस्तों? समलंब चतुर्भुज। बहुत ध्यान से देखिएगा इसको, इससे भी क्वेश्चन आते हैं तो बिल्कुल चुटकियों में लग जाते हैं दोस्तों। ट्रेपीजियम कहते हैं इसको, ट्रेपीजियम कहते हैं। इसका फिगर कैसा होता है थोड़ा देखिएगा। दो समानांतर भुजाएं होती हैं और एक बड़ी होती है और एक छोटी होती है दोस्तों। ये देखिए दोनों समानांतर क्या है, भुजाएं हैं दोस्तों, ठीक है। कुछ इस प्रकार से है। इसकी लंबाई यदि ए मान ले दोस्तों या ए हो, इसकी इसकी लंबाई ए हो और इसकी लंबाई मान लीजिए बी हो दोस्तों, और इन दोनों समानांतर भुजाओं के बीच की दूरी हमको मान लीजिए एच दिया गया हो, तो इस समलंब चतुर्भुज के केवल क्षेत्रफल से रिलेटेड बात आपसे अगर पूछेगा तो क्षेत्रफल से रिलेटेड बात ही पूछता ही अक्सर दोस्तों, क्योंकि परिमाप पूछेगा तो जानते हैं बाहर बाहर की नाप कर लेंगे, इसकी भी कोई लंबाई होगी, इसकी भी लंबाई होगी, इसकी भी लंबाई होगी, सारी लंबाइयों को जोड़ देंगे, परिमाप निकल जाएगा। लेकिन क्षेत्रफल पूछता है तो कहते हैं एक बटा दो, क्या पूछते हैं, एक बटा दो, और आपका क्या हो जाएगा, समांतर भुजाओं का योगफल, ये दोनों दोनों समानांतर भुजा है ना, इनका योगफल ए प्लस बी इंटू इनके बीच की दूरी, इनके बीच की दूरी क्या है दोस्तों, एच। ये आपका होता है ट्रेपीजियम का फार्मूला। क्या होता है, ट्रेपीजियम का फार्मूला होता है दोस्तों। समलंब चतुर्भुज का ये फार्मूला है और इस फार्मूले का यूज करके आप बहुत आसानी से इनका क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, या क्षेत्रफल दिया हो तो इनके बीच की दूरी मतलब ऊंचाई निकाल सकते हैं, कुछ भी आपसे पूछे तो निकाल सकते हैं दोस्तों। तो मैंने आज पूरी कोशिश की चतुर्भुज के बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ इनके सारे फार्मूले आपको समझ में आ गए आ गए दोस्तों तो बिल्कुल कमेंट करके बताइए ना, लाइक करिए ना इसको। हाँ, तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके आप बताएंगे। नेक्स्ट वीडियो में बिल्कुल इस पे आधारित जितने भी प्रकार के सवाल हो सकते हैं सारे सवालों की बात करेंगे और एक एक करके आपको समझाएंगे। लेकिन इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए, सारे फार्मूले को अपने दिमाग में रखिए और यकीन करिए अगली वीडियो जब मैं लेके आऊँगा तो सारे सवाल आप खुद लगाएंगे एक दो बताने के बाद। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके फिर हमें बताएं दोस्तों। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। जय हिंद दोस्तों।